Hey guys welcome and good morning and Radhe Radhe. तो आज मैं और मेरे हस्बैंड हम दोनों के दोनों जा रहे हैं आज Vrindavan. तो Vrindavan क्यों जा रहे हैं? चलो बताती हूँ क्यों जा रहे हैं। तो आज की मॉर्निंग कुछ इस तरीके से स्टार्ट होती है गाइस। ये सुबह के पाँच बज रहे हैं और मैं और मेरे हस्बैंड दोनों ही Vrindavan जा रहे हैं। तो हम लोग सबसे पहले जाएंगे नोएडा। बाई नोएडा होते हुए हम लोग जाएंगे Vrindavan के लिए। तो जो आगरा एक्सप्रेस पे हम वो लेके लेंगे। सो हमारे साथ इस ट्रिप में कुछ और भी लोग ऐड होंगे, तो वो मैं आपको आगे जाके बताती हूँ कि कौन ऐड होगा। तो अभी देख के बताइए, बाहर इतनी ज़्यादा धुंध है, आप देख सकते हो गाइस। ये सुबह का टाइम है और ऐसा लग रहा है रात के दस ग्यारह बज रहे हैं। बट जो भी इस टाइम पे उठते हैं उन्हें पता है कि सुबह का टाइम ऐसा ही है, पाँच बजे के आसपास इस तरीके का कोहरा और बाहर अंधेरा रहता है। तो आज का मौसम, वैसे हम लोग संडे गए हैं गाइस, आप लोग ये आगे देख रहे होंगे, बट हम लोग ट्वेंटी वन को गए हुए हैं। तो यहाँ से सबसे पहले हमने अपनी सिस्टर एंड जीजू को पिक किया। Then मैं और मेरी सिस्टर पीछे बैठे हुए थे, मेरे हस्बैंड एंड जीजू आगे बैठे हुए थे। तो हम लोग ये शादी के बाद पहली बार मैं Vrindavan जा रही हूँ अपने हस्बैंड के साथ। मैं ये एक्चुअली सेकंड टाइम Vrindavan जा रही हूँ। सबसे पहले मैं एक बार होली के टाइम पे Vrindavan गई थी 2021 में, एंड उस टाइम पे मेरे लिए वो बेस्ट बेस्ट से बेस्ट एक्सपीरियंस था। Then मैंने वो चीज़ बोली थी कान्हा जी से कि अगर हम लोगों की शादी हो जाती है तो मैं ज़रूर अपने हस्बैंड के साथ आऊँगी। मेरे हस्बैंड जी जो हैं वो फ़र्स्ट टाइम Vrindavan जा रहे हैं गाइस। वो कान्हा जी को बहुत मानते हैं, बट वही है कि कभी जा नहीं पाए, कभी बुलावा नहीं आया उनका। बट कहते हैं ना, जैसा बोला होता है तो ज़रूर होता है। तो मैंने ये एक लास्ट टाइम जब मैं फ़र्स्ट टाइम Vrindavan गई थी तो मैंने उनसे रिक्वेस्ट की थी कि प्लीज़ हम दोनों की शादी करवा दीजिए, then उसके बाद हम लोग ज़रूर आफ्टर मैरिज आपके पास ज़रूर आएंगे। एंड वो चीज़ कंप्लीट हो गई। सो एक मेरे हस्बैंड सीरियसली बहुत अच्छी गाड़ी चलाते हैं गाइस, आप देख रहे हो इतनी धुंध में भी जहाँ पे विजिबिलिटी ज़ीरो थी वहाँ पे मेरे हस्बैंड ने इतनी बेस्ट ड्राइव करी। एंड सबसे पहले हम लोग जो फर्स्ट पॉइंट हमारा हम लोगों ने थोड़ा सा रेस्ट किया वो था Vrindavan का मथुरा का पहला स्टेशन। सो ये टोल था मथुरा हाईवे पे, ये टोल था जहाँ पे हम लोग रुके थे। यहाँ पे ये मेरे जीजू हैं गाइस, मैंने कहा था हम लोग कुछ लोगों के साथ जुड़ेंगे। ये मेरी सिस्टर है एंड ये मेरे हस्बैंड गाइस। तो हम तीनों इस टाइम पे आप देख रहे हो, पहले बाहर निकले, इतनी ठंड थी, मेरी सिस्टर बिल्कुल ऐसे बन के आई थी, उसको अंदाज़ा नहीं था। यहाँ मेरे हस्बैंड जो है हम लोगों की सेवा करते हुए as usual, my cutie husband and caring. So मेरी सिस्टर, मेरे जीजू, हम लोग शादी के बाद पहली बार फर्स्ट ट्रिप पे एक साथ निकले हैं। एंड बाहर बहुत ठंड थी, आप देख सकते हो मैं बाहर निकली और मेरे मुंह से कितना धुआं आ रहा है गाइस, बहुत ज़्यादा फॉग था बाहर, बहुत ज़्यादा, एंड ठंड भी बहुत थी। ये मेरे हस्बैंड टी लवर है बहुत ज़्यादा।
तो उनको चाय चाहिए होती है तो चाय पे बातचीत किए बिना वो कैसे रह सकते हैं। यहाँ पे मेरे जीजू थोड़े से इंट्रोवर्ट है, थोड़ा सा कम बोलते हैं एंड शाई नेचर के हैं बट वो बेस्ट पार्ट है उनका। एंड ये मेरी सिस्टर है जो बिल्कुल जिसको अंदाज़ा नहीं था शायद इतनी ठंड है। एंड uh, हम लोग बस ये uh, जहाँ ये फ़र्स्ट था दो घंटे बाद जहाँ पे हमने रेस्ट किया अच्छे से चाय वाय ली और सच में बाहर जाते बुरे हाल हो गए ऐसा मेरी हालत देख सकते हो बहुत ज़्यादा ठंड थी। Then उसके बाद हम लोग गाड़ी पे आए एंड थोड़ी देर के ड्राइव करने के बाद मेरे हस्बैंड जो हैं वो Vrindavan पहुँच चुके थे गाइस हमें लेके। तो सबसे पहले हमने बांके बिहारी जी के दर्शन किए। मेरे हस्बैंड यहाँ बोल रहे थे, बंदर हैं काफ़ी सारे। एंड आप यकीन नहीं मानोगे साथ हमारे साथ एक मिरेकल हुआ, इतनी भीड़ है, आप अब रिकॉर्डिंग आप देख सकते हो कि कितनी भीड़ है। लेकिन इतनी भीड़ में भी हम लोगों का अंदाज़ा नहीं था कि हमारा नंबर आएगा कि हम बांके बिहारी जी से मिल पाएँगे। आप भीड़ का अंदाज़ा छोड़िए गाइज़ मैं और मेरे हस्बैंड, मेरी सिस्टर, हम सबको आगे आने का मौका मिला। आप इस वीडियो में देख सकते हो, यहाँ मेरे हस्बैंड जो हैं वो जयकारा लगाते हुए थे और उनके साथ हम भी जयकारा लगा रहे थे। बोलो बांके बिहारी लाल की जय। ये देखो गाइस, ये मेरे हस्बैंड है। हमें सबसे, और ये वीडियो क्लिप से आपको अंदाज़ा मिलेगा कि सबसे आगे जाके हमारे वीआईपी दर्शन हुए। ये सबसे बड़ी एक मिरेकल हम लोगों के साथ हुआ। मेरे हस्बैंड का फ़र्स्ट टाइम था और उसके बाद हम लोगों को इतना you know पास से विज़िट हो पाया। ये वो तब की क्लिप है। इसके बाद हम जस्ट गए थे सर बरसाना राधा रानी के पास। तो मेरे हस्बैंड फ़र्स्ट टाइम आए थे तो मैं चाहती थी कि हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लोर कर पाएँ। तो हम लोग बरसाना गए थे। यहाँ पे मेरे पहाड़ी पे मेरे हस्बैंड ने गाड़ी को पिक किया। Then उसके बाद हम लोग गए ऊपर चढ़ाई चढ़ते हुए, मेरी सिस्टर, मेरे जीजू। एंड ये फ़र्स्ट टाइम मैंने भी इस साइड से विज़िट किया है गाइस। आप कमेंट करके बताना कितने लोगों ने यहाँ विज़िट किया है। एंड राधा रानी की भी कृपा है गाइस, जस्ट लास्ट में एक बजे राधा रानी के कपाट बंद हो जाते हैं मंदिर के, और उस टाइम पे हम लोगों का लकी था कि हम लोग उनसे भी मिल पाए। मेरे हस्बैंड ने वहाँ पे भी दर्शन किए। एंड जो भी था बेस्ट दिन था हम लोगों के लिए। एंड हम यहाँ से फिर से मैं, मेरे हस्बैंड, जीजू और मेरी सिस्टर, हम लोग दोबारा से Vrindavan गए, बरसाना से Vrindavan. तो हम लोग इसलिए गए क्योंकि हमें प्रेम मंदिर भी एक्सप्लोर करना था। एंड नाइट में एक बार कहते हैं ना कि बार बार जाने का मन ज़रूर करता है। एक बार आप Vrindavan जाओ और बांके बिहारी से मिलो, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप उनके पास दोबारा ना जाओ। ये नीचे से मैंने आपके लिए एक Short लिया, देखिए किस तरीके से था। एंड सारे मंदिरों में दर्शन करने के बाद अब हम लोग यहाँ पे बैठे हैं। एंड ये शिवम ढाबा था हाईवे पे, बहुत ही अच्छा था। ये कोई स्पॉन्सर नहीं है, बट मैं एक पर्सनल देना, इसका फीडबैक देना चाहती हूँ। अगर किसी को आना है तो ज़रूर आइएगा, बहुत अच्छा है, खाना बहुत अच्छा था। इवन तो वॉशरूम बहुत क्लीन था, बहुत अच्छी सैनिटरी थी, सब कुछ क्लीन था, स्टाफ बहुत सपोर्टिंग था, बहुत अच्छा था। तो बहुत अच्छा था, हम लोगों ने यहाँ पे खाना वाना खाया। Then again मेरे हस्बैंड ने हम लोगों को Vrindavan वापस से पहुँचा दिया। एंड Vrindavan में सबसे पहले हम लोग प्रेम मंदिर पहुँचे पाँच बजे, जो कि ओपन हो गया था। और यहाँ पे कोई सात बजे का एक शो था वोटर का, जिसका हमने वेट किया। तो ये कुछ शॉर्ट्स मैंने आपके लिए बनाई है। इंजॉय करो इस वेदर के साथ। इतने प्यारे और मैं आप सबको जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, मैं सबको चाहती हूँ कि आप सबको राधा रानी और कान्हा जी की कृपा हो और आप ज़रूर साल की शुरुआत से पहले पहले वहाँ पे जाके विज़िट कर पाएँ और उनसे ब्लेसिंग्स ले पाएँ। हमने तो अपनी ब्लेसिंग्स ले ली गाइस, मेरी तो ये मनोकामना थी कि मैं अपने हस्बैंड के साथ आऊँ और इस बार फिर से एक अपने मन में एक अच्छी और श्रद्धा और मनोकामना के साथ मैं ज़रूर अपने हस्बैंड के साथ दोबारा विज़िट करूँगी। जब मेरे वन के कंप्लीट हो जाएँगे यूट्यूब पे तो मैं ज़रूर उनके पास जाऊँगी, जो कि ज़्यादा दूर नहीं है। अभी मेरे सिर्फ पाँच सौ होने ही वाले हैं गाइस कंप्लीट एंड जैसे ही वन के हो जाएँगे, मैं और मेरे हस्बैंड दोबारा से यहाँ पे ज़रूर जाएँगे। ये प्रेम मंदिर के कुछ विज़न मैंने आप लोगों के लिए लिए हैं, आप देख सकते हो, बहुत ही भव्य और बहुत ही सुंदर नज़ारा था इस मंदिर का अंदर से। एंड मन बहुत शांत हो गया और अच्छा लगा पूरा डे हमने Vrindavan में स्पेंड किया। एंड अच्छा है मैं और मेरे हस्बैंड जो है and we both are you know connected to Krishna ji. तो हम लोग बहुत अच्छा कनेक्ट करते हैं उनके साथ। आगे मैं स्टोरीज़ में बताते ही रहूँगी कि क्या कनेक्शंस हैं उनके साथ हमारा। ये वाटर शो हुआ है सात बजे के करीब Vrindavan में प्रेम मंदिर में होता है। तो ये भी हम लोगों ने देखा एंड उसके बाद हम लोग जो है वापस से घर के लिए निकल पड़े। ये मैं पीछे आप देख सकते हो, मैं आराम से comfort thank you for watching guys. Radhe Radhe. Please subscribe.